आज मनुष्य के शरीर में विभिन्न व्याधियों का जो कारण है, भोजन का नहीं पचना। तो इसके लिए आवश्यक है कि आप भोजन को धीमी धीमी आँच पर बहुत देर तक पकाएँ। इससे भोजन सुपाच्य और शरीर को लगने वाला बन जाएगा। रोटियाँ भी जितनी मोटी हो सके उतनी मोटी बनाएँ और उसको तवे पर धीमी धीमी आँच से सेकें। तो आपके शरीर में गैस बिल्कुल नहीं बनेगी और उसका एक एक रस शरीर के काम आएगा। दालों को तपेली में बनाएँ और हो सके तो धूप, प्रकाश आदि वाले स्थान पर भोजन का निर्माण करें ताकि भोजन को शुद्ध हवा, वायु, प्रकाश आदि मिल सके। इससे भोजन पुष्ट होता है और शरीर के लिए गुणकारी बनता है। सबसे आवश्यक है कि भोजन धीमी आँच पे बने और बहुत देर तक उसको अच्छा पकाया जाए तो वह शरीर के लिए भी लाभकारी होता है और शरीर को कई बीमारियों से बचाता है। धन्यवाद।